Mission Shikshan Samvad पढ़ाई से प्रतियोगिता तक English ग्रामर में आइए जानते हैं अपोजिट वर्ड्स के बारे में। बच्चों, आज के इस वीडियो में हम आपको अपोजिट, जिसे हम विलोम या उल्टा भी कहते हैं, के बारे में बताएंगे। Words that have a completely different meanings are called opposite words. यानी वे शब्द जिनका अर्थ बिल्कुल भिन्न होता है उन्हें हम विलोम शब्द कहते हैं। Next point, another name for the opposite is the antonym. यानी अपोजिट को हम एंटोनिम भी कहते हैं। Next point, opposite could be described as a person or thing which is totally different or the reverse of the something else. यानी अपोजिट वर्ड किसी व्यक्ति या किसी चीज़ से बिल्कुल अलग या उसके बिल्कुल विपरीत होता है। Next point, opposite words can be nouns, verbs, adjectives and adverbs that can have antonyms और अपोजिट वर्ड्स। यानी अपोजिट वर्ड्स नाउन्स यानी संज्ञा भी हो सकते हैं, वर्ब यानी क्रिया भी हो सकते हैं, एडजेक्टिव यानी विशेषण भी हो सकते हैं और एडवर्ब यानी क्रिया विशेषण भी हो सकते हैं। चलिए कुछ एग्जाम्पल के द्वारा आपको समझाते हैं। जैसे फार, फार मीन्स दूर। फॉर का अपोजिट या एंटोनिम्स क्या होगा? नियर, नियर मीन्स पास। इसी तरह डे, डे मीन्स दिन, तो दिन का अपोजिट या उल्टा क्या होगा? नाइट, नाइट मीन्स रात। नेक्स्ट क्लीन, क्लीन मीन्स साफ। डर्टी, इसका उल्टा क्या होगा बच्चों? डर्टी, डर्टी का मतलब गंदा। बेटर, बेटर मीन्स बेहतर और वर्स, वर्स मीन्स और भी ख़राब, यानी बेटर का उल्टा क्या होगा? और भी ख़राब। Let's test our knowledge. Match each word in the left column with its opposite in the right column. यानी यहाँ नीचे आपको कुछ शब्द दिए गए हैं, उसमें आपको प्रत्येक शब्द का अपोजिट वर्ड ढूंढना है। पहला है बैड, बैड मतलब बुरा। दूसरा है बिग, बिग मतलब बड़ा। तीसरा है कोल्ड, कोल्ड का मतलब ठंडा। चौथा है डार्क, डार्क मीन्स अंधेरा। और पांचवा है फास्ट, फास्ट मतलब तेज़। बच्चों, अब आपको इसके अपोजिट यानी उल्टे शब्द या वर्ड्स छांटने हैं सामने वाले कॉलम से। अगर आप नहीं छांट पाते हैं तो मेरा वीडियो फिर से देखिएगा। नेक्स्ट वीडियो में हम आपके लिए कुछ नए अपोजिट वर्ड्स लेके आएंगे। तब तक के लिए गुड बाय और मेरा वीडियो लास्ट तक देखने के लिए thank you.